2024 के लोकसभा चुनाव के लिए मैदान लगभग सज चुका है। गठबंधन और खेमेबाजी का दौर लगभग खत्म हो चुका है और तमाम पार्टी और नेता अब आमने सामने हैं। लेकिन एक नेता ऐसे हैं जो बीच मझधार में फंसे हुए हैं, जो गठबंधन की राजनीति में एडजस्ट होने के इंतजार में बीच में अटके हैं। हम बात कर रहे हैं कभी नीतीश कुमार के बेहद करीबी रहे तो कभी मोदी के मंत्री रहे उपेंद्र कुशवाहा की। पिछले कुछ दिनों से NDA में शामिल होने की लगातार कोशिशों के बीच उपेंद्र कुशवाहा की NDA में एंट्री नहीं हो पाई है और शायद यही वजह है कि अब उपेंद्र कुशवाहा खुलेआम अपना दर्द बयान करते दिख रहे हैं। वैशाली के महुआ में एक निजी कार्यक्रम में पहुँचे उपेंद्र कुशवाहा से चुनाव से पहले गठबंधन को लेकर सवाल हुआ तो उपेंद्र कुशवाहा ने अपना दर्द बयां करते हुए कहा कि देश में नरेंद्र मोदी का कोई विकल्प नहीं है, ऐसे में विकल्प तलाशने का सवाल ही नहीं है। उन्होंने साफ तौर पे कहा कि मेरे पास सिंगल ऑप्शन है, भाजपा और नरेंद्र मोदी का साथ। इस दौरान जब उपेंद्र कुशवाहा से उनके पुराने साथी नीतीश कुमार के विशेष दर्जे की मांग को लेकर सवाल हुआ तो कुशवाहा नीतीश कुमार को आड़े हाथ लेते दिखे। उपेंद्र कुशवाहा ने नीतीश कुमार को कमजोर बताते हुए कहा कि जब जब नीतीश कुमार कमजोर पड़ते हैं तब तब विशेष राज्य के दर्जे की मांग को आगे कर देते हैं। उपेंद्र कुशवाहा एक तरफ अपने पुराने साथी नीतीश कुमार के साथ खुली बगावत कर रहे हैं तो दूसरी तरफ NDA में शामिल होने की अपनी बेकरारी खुले मन से जाहिर कर रहे हैं। लेकिन हालत ये है कि अब तो उपेंद्र कुशवाहा ने शामिल न किए जाने को लेकर अपना दर्द तक साझा करना शुरू कर दिया है और कहते दिख रहे हैं कि उनके पास NDA में शामिल होने के अलावा कोई विकल्प ही नहीं है। अब देखना बाकी ये है कि राजनीतिक महाभारत के इस रण में कुशवाहा को किस खेमे में और किन शर्तों पर जगह मिलती है।
अब जब कमजोर स्थिति में जब जब आते हैं तब तब इसको मुद्दा बनाते हैं। आज भी इतने बरसों बरस तक बीजेपी के साथ रहे, बीजेपी केंद्र में उनकी सरकार यहाँ मिलजुल कर, उस वक्त इनको यह बात नहीं सूझती है। अब जब चुनाव का समय आया है और अपनी जमीन खिसकती हुई उनको नजर आ रही है, तब इसको उठा रहे हैं। तो अब राजनीतिक फायदा के लिए इसको मुद्दा बना रहे हैं, बाकी कोई नीतीश जी के मन में यह बात नहीं है कि विशेष राज्य का दर्जा मिले। देखिए, लोकसभा चुनाव में तो नरेंद्र मोदी जी का कोई विकल्प नहीं है देश के स्तर पर। तो अब, अब जब सिंगल एक ही ऑप्शन है तो उसमें बाकी कहाँ कोई मामला बनता है। बिहार में सभी सीटों पर NDA की जीत है।
अगर आपको हमारा वीडियो पसंद आया हो तो इसे लाइक करें, सब्सक्राइब करें और साथ ही बेल आइकन दबाना ना भूलें।